तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel helping hand traders में। तो गाइस INFOSYS quarter3 2021-22 का रिजल्ट आ गया है। तो चलिए रिजल्ट की ओर बढ़ते हैं। और उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि आप stock market और रिजल्ट से रिलेटेड सारी जानकारी सबसे पहले प्राप्त कर सकें। तो चलिए बिना देरी करे सीधा रिजल्ट की ओर बढ़ते हैं। तो गाइस जो रिजल्ट है वो करोड़ में दिया गया है। सबसे पहले कॉलम में हमें इस क्वार्टर का रिजल्ट, सेकंड कॉलम में हमें लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट और थर्ड कॉलम में लास्ट ईयर के थर्ड क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिलता है। सबसे पहले हम बात करेंगे कंपनी की टोटल इनकम की। तो इस क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम रही three thirty two thousand three hundred seventy nine crore. Last quarter में थी thirty thousand one twenty six crore और लास्ट ईयर थी twenty six thousand five five thirty eight crore. अगर हम बात करें कंपनी के टोटल एक्सपेंस की तो इस क्वार्टर में रहा twenty four thousand four thirty six crore का एक्सपेंस। लास्ट क्वार्टर में था twenty two thousand six seventy eight crore का और लास्ट ईयर था nineteen thousand three eighty seven crore का टोटल एक्सपेंस। अगर हम बात करें कंपनी के प्रॉफिट्स की टैक्स पे करने से पहले तो इस क्वार्टर में कंपनी के प्रॉफिट्स रहे seven thousand nine hundred forty three crore, last quarter में थे seven thousand four hundred forty eight crore और लास्ट ईयर थे seven thousand one hundred fifty one crore. अगर हम बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट्स की टैक्स पे करने के बाद तो इस क्वार्टर में रहे five thousand eight hundred twenty two crore, last quarter में थे five thousand four hundred twenty eight crore और लास्ट ईयर थे five thousand two hundred fifteen crore. तो जैसा कि आप देख सकते हैं कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं वो इस क्वार्टर में लास्ट क्वार्टर और लास्ट ईयर दोनों के मुकाबले बढ़कर आए हैं। अगर हम बात करते हैं कंपनी के अर्निंग्स पर शेयर की तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस क्वार्टर में अर्निंग्स पर शेयर रहे thirteen point eight six rupees के, लास्ट क्वार्टर में थे twelve point eight eight rupees और लास्ट ईयर थे twelve point two five rupees. तो कंपनी के जो अर्निंग्स पर शेयर हैं वो भी कंपनी के प्रॉफिट्स की ही तरह इस क्वार्टर में लास्ट क्वार्टर और लास्ट ईयर दोनों के मुकाबले बढ़कर आए हैं। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा आया है। गाइस इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि आप stock market और रिजल्ट से रिलेटेड सारी जानकारी सबसे पहले प्राप्त कर सकें।